हमारे यहाँ बड़ी परंपराएं थी, बड़ा मानता थी, सम्मान था, हमेशा सम्मान सूचक उपाधियां थीं। लेकिन कुछ नई पैदावार जो आई वो सब तहस नहस करने की दिशा में लगी हुई है। अपनी प्रकृति के नियम को, प्राकृतिक व्यवस्था को, पूर्व के बड़े बुजुर्ग लोगों के द्वारा बनाई गई व्यवस्थाएं थीं, उनको नष्ट करने में लगे हुए हैं। मैं आप लोगों से चाहता हूं अपनी संस्कृति, अपना सनातन, अपना इतिहास, अपनी भौगोलिक व्यवस्था, अपना पर्यावरण व्यवस्था बना के रखो, उसी में ही हमारा सबका हित है। बाकी के नष्ट होना चाहते हो तो व्यवस्थाहीन हो जाइए, नष्ट होना चाहते हो तो व्यवस्था बिगाड़ लीजिए। यदि कुछ बनना चाहते हो, प्रगति करना चाहते हो, यानी उन्नति करना चाहते हो, उत्थान करना चाहते हो, तो आप अपनी व्यवस्था को मजबूत कीजिए, धंधे पानी रोजगारों को बढ़ाइए और अपने गर्व से कहिए कि हम सनातनी हैं, हम आर्यावर्ती हैं, हम राम और कृष्ण ऋषि महर्षियों की संतति हैं, हम भारतीय हैं, हम हिंदू हैं। यही हमारी पहचान है। कई लोग हमारी आवाज को दबाना चाहते हैं, गुरुजी जो कहें तो मैं जातिवाद का मुद्दा लगा देता हूं। तो हम दबने या दबाने वाले में से नहीं है। हमारी यहां जो परंपरा है मैं उसको बोलता हूं, या तो समझा के भेजो कि आपको यह नहीं बोलना, आपको तो बोलना हम तो ठाकुर साहब हैं, हम तो पंडित साहब हैं, हम तो रईस साहब हैं, हमें क्या दिक्कत है। यदि बुखार को बुखार नहीं कहोगे, कैंसर को कैंसर नहीं कहोगे, टीबी को टीबी नहीं कहोगे और उसका बई का संबंधित उपचार नहीं करोगे तो मरीज चला जाएगा। इसलिए मुझे पूछना पड़ता है, मजबूरन पूछना पड़ता है, हमारी विधा है कि आप किस गोत्र के हैं, कि, किस प्रवर के हैं, किस शाखा से हैं, किस सूत्र से हैं, कहां से निकासी है, जिससे हम आपके सही सही कुल देवता और कुल देव कुल देवी बता सकें, जिससे आपकी पितृ पूजा हो सके। अब हमसे कहते हो ठाकुर साहब, हम पूछे कहां के ठाकुर साहब, कह दो हम तो उत्तरांचल के, तो हम तो बता देंगे कि उत्तरांचल की ज्वाला देवी पूजो, वहां के फलाने देव पूजो, फलाने देवता पूजो। तो आप कहोगे ये है ही नहीं है, तो हम कहां ले जाओगे, व्यवस्था तुम्हारी इतना ही कहता। यदि डॉक्टर को दर्द छुपा लोगे, बीमारी छुपा लोगे, तो दवाई देगा किस बात की? हमारे पराशक्ति के अंतर्गत हमें आपका कुल ठिकाना, निकासी पूछना पड़ता है कि आपके घर में कौन देवता पूछते होंगे, उसका हमें शोध करना होता है, इसलिए मैं पूछता हूं। हमारे घर पे भी कुछ बच्चे कह रहे थे, बोले आपको नहीं पूछना चाहिए आपकी जाति क्या है, लोगों को लगता है कि ये पंडित है तो इसलिए हमें नीचा दिखाना चाहते हैं। हमने कि तुमको भी यही मानसिकता घुस गई अंदर। ये पूछने का, ये मेरा इसके पीछे का कोई आशा ही नहीं है कि किसी को नीचा दिखाना नहीं है। यदि किसी को लगता है कि मैं नीचा दिखा रहा हूं तो मैं इसके लिए खेद व्यक्त करता हूं। ऐसे लोगों को मेरे पास ना आने दें, अपनी समाजों को रोक लें। हमें पूछना पड़ता है क्योंकि हम कोई बुखार, पेट दर्द, सिर दर्द के या उसके हम डॉक्टर्स नहीं हैं कि हम आपकी बीमारी पूछें, दर्द मीठा होता है खट्टा, दर्द सहन करने वाला है या मीठा मीठा होता है। हम दवाई लिखने वाले गुरुजी नहीं हैं। हम आपके डीएनए के कुल देवता को पुजवाने का मेरा कर्म है। जिस डीएनए, जिस कुल से, जिस खानदान से बिलोंग आप करते हैं, वो पूर्वजों तक पहुंचाना मेरा कर्म और धर्म बनता है, और वो ही सच्चा गुरु है। यदि किसी के पितृ भटक रहे हैं, रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, उनको उनके पितरों की पूजा कराना, तिल तिलांजलि कराना है, उनको श्राद्ध कराना, उनको समय पर पटा दिलवाना, स्थान दिलवाना, ये हमारा धर्म है। आपको लगता है ये कुछ नहीं होता, ये सब ढोंग धप्पाला है, तो अपनी समाजों को, अपने विषयों को रोक लो कि कहीं कुछ नहीं होता, घरे बैठो, तो हमें बताना ही नहीं पड़ेगा। हम इसके आपके आभारी रहेंगे। यदि किसी को बुरा लगा हो इस बात को लेके, किसी भी जाति पंथ संप्रदाय को, तो अपनी समाज को रोक लो। यदि आओगे तो मैं पूछूंगा, पूछूंगा तो हम बताएंगे कि तुम्हारे दादा को क्या हो गया था, तुम्हारी मम्मा को क्या हो गया था, पूर्वजों को क्या हुआ था, क्यों प्रेत बने, क्या क्या बने। अब लोग कहें कि ऐसा होता ही नहीं, कोई भूत प्रेत बनते ही नहीं, तो भेजो ही मत यहां। ज्यादा पढ़े लिखे हो तो अपने घर रखो। हमारे पास आओगे तो मैं बताऊंगा, नियम करोगे ठीक हो जाओगे, नहीं करोगे मेरा कुछ नहीं ले जाओगे। यदि गलत कहा हो तो आप लोग मुझे टोक सकते हो। सर्व जाति पंथ समुदाय के लोग यहां बैठे हैं, मेरा किसी का अपमान या ऊंचा नीचा करने का कोई विचार नहीं है। सीधा सीधा है तुम्हारे समाधान तक पहुंचाने का व्यवस्था। हमारे यहां शास्त्र पुराणों में इतना ही कहा गया, शर्मा ब्राह्मणों के लिए कोड कहा गया, चार वर्णों के लिए चार व्यवस्था विभाजित है। चार कोड से हम लोग जानते हैं, उसी के हिसाब से हम लोग उपचार बताते हैं। पंडिताई में हम लोग सब संकल्प करते हैं तो शर्मा, वर्मा, दास और बोल करके हम उसको संकल्पित कराते हैं और उसका अनुष्ठान संपन्न कराते हैं। वहां किसी जाति समुदाय का नाम नहीं लेते, कोर्ट लेते हैं। उस कोर्ट के आधार पर उनके देवताओं को, उनके पितरों को मनाने का काम करते हैं। और जो छुपा लेते हैं, अनुष्ठान नहीं, तुम कछु करा लो, एक नहीं दस लाख पचास लाख जिंदगी पूरी दाव पर रख दो, अनुष्ठान सफल नहीं होगा। कभी भी अपनी जाति, अपना कुल, अपनी अग्नि, अपना पानी कभी नहीं बदलना चाहिए। खान पान अपने कुल खानदान में करना चाहिए।
अपनी समाज में करना चाहिए, ये हमारी संस्कृति कहती है। सभी बेटा बेटियों से भी निवेदन हमारा है कि अपने समाज के अनुकूल, अपने कुल खानदान की रीत के अनुसार ही विवाह करें। बाकी के परिवार को दुखित करना हो, परिवार को नीचा दिखाना हो तो कुछ भी करो, वो तुम्हारा हाथ में है। हमारा काम है लवजात ना पनपे, लवजात की चक्कर में हमारा बेटा बेटी की जिंदगी खराब ना हो, ऐसे मैं आशा करता हूं।